नमस्कार, मैं Chandan Kumar, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि H R M S के माध्यम से online own request transfer कैसे लगाएं, उसका फॉर्म कैसे भरें। आप सभी जानते होंगे कि ट्रांसफ़र की कैटेगरी बहुत सारी हैं, जैसे Inter railway है, inter division है, वो दोनों फॉर्म लगा सकते हैं। और एक जो होता है आप जानते हैं ग्राउंड जो होता है, स्पाउस ग्राउंड हो गया, जनरल ग्राउंड हो गया, जिसमें कोई भी लगा सकता है। जैसे और भी सारे हैं, जैसे अगर किसी के बच्चे विकलांग हैं उनके लिए स्पेशल मतलब कोटा भी होता है, और जिनके पति या पत्नी जॉब करते हैं उनके लिए स्पाउस कोटा स्पेशल ग्राउंड होता है। वैसे ही अगर कोई विधवा हैं उनके लिए भी स्पेशल ग्राउंड के तहत ट्रांसफ़र दिया जाता है। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहें, हम स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी देंगे कि किस प्रकार जो है आप अपना ट्रांसफ़र अपने होम सिटी में करवा सकते हैं, अपने घर के पास करा सकते हैं, और वो भी ऑनलाइन माध्यम से। दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखें और कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जो है अभी हम H R M S के वीडियो बना रहे हैं जिसमें Inter railway ट्रांसफ़र कुछ ही दिनों बाद जो है कैटेगरी चेंज कैसे करें वो भी वीडियो आएगी, ताकि अपना डिपार्टमेंट चेंज कर लें। और उसके अलावा भी म्यूचुअल ट्रांसफ़र के भी वीडियो बहुत जल्द हमारे यूट्यूब चैनल पर अपलोड होंगी। दोस्तों, सबसे पहले जो है आपको जो है गूगल क्रोम खोल लेना है। गूगल क्रोम ब्राउज़र ब्राउज़र खोलने के बाद सबसे पहले आपको डेस्कटॉप साइट कर लेना है। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा डेस्कटॉप साइट ऑलरेडी है, ये आपको डेस्कटॉप साइट कर लेना है, आप देख सकते हैं। इसके बाद जो है इस गूगल में आपको टाइप करना है H R M S type करना है, H R M S railway type करना है। उसके बाद जो है सर्च कर देना है आपको। सर्च करने के बाद आप देखेंगे कि जो फर्स्ट में आ रहा है यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लॉगिन जो है इंडियन रेलवे जो है लॉगिन, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि आप जो है यहाँ पर आप पहुँच जाएंगे H R M S की वेबसाइट पर। यहाँ पर आप देखेंगे कि यूज़र नेम और पासवर्ड, पासवर्ड के बाद यहाँ पर कैप्चा कोड, यहाँ पर यूज़र नेम डालेंगे, यहाँ पर पासवर्ड डालेंगे, यहाँ पर कैप्चा कोड डालेंगे। कैप्चा कोड डाल करके लॉगिन करेंगे। अगर यहाँ पर लॉगिन करने के बाद आपको जो है एक ओ टी पी आएगा, ओ टी पी जो है उसमें डालने के बाद आप सीधे जो है आप अपने H R M S पर पहुँच जाएंगे। तो आइए हम भी लॉगिन कर लेते हैं और दिखाते हैं। फाइनली जो है हम अपना H R M S login कर चुके हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ऐसा ही इंटरफेस आएगा। उसके बाद यहाँ पर एक तीर के निशान आएगा। तीर के निशान पर क्लिक करने के बाद जो है आपको ए, फाइल खुलेगा, वो आपको दिखा देते हैं। तो उसको क्लिक कर लें। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं क्लिक करने के बाद जो है आपको दो नंबर पर यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ पर दो नंबर पर भी आप यहाँ पर क्लिक करना है, आपको क्लिक कर लेना है। हम आपको दिखा देते हैं, यहाँ पर क्लिक करिएगा। उसके बाद सबसे नीचे आप देखेंगे यहाँ पर ऑन रिक्वेस्ट ट्रांसफ़र एप्लीकेशन का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पर ये क्लिक हो गया। अब आप देखेंगे, थोड़ा वीडियो छोटा कर लेते हैं। यहाँ पर देखेंगे आप कि एप्लीकेशन ट्रांसफ़र जो है ऑन रिक्वेस्ट एप्लीकेशन ट्रांसफ़र में मतलब मेरा नो ट्रांसफ़र एप्लीकेशन फाउंड बता रहा है। तो यहाँ पर जो है आपको भी अगर न्यू एप्लीकेशन पर क्लिक कर लेना है। न्यू एप्लीकेशन भरेंगे हम लोग। न्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करने के बाद आप आपको इस प्रकार का इंटरफेस खुल करके आ जाएगा, जिसमें आपका नाम होगा, डेट ऑफ बर्थ होगा, अपॉइंटमेंट कब का है और मूड मतलब आर आर सी से किस लेवल क्या है, ये सारे चीज़ें आपको आ जाएंगे। यहाँ पर स्टाफ टिकट नंबर है, इसको अभी नहीं डालना है, डालने की ज़रूरत नहीं है। आगे बढ़ेंगे, उसके बाद देखिए आपको दिखाएगा करंट यूनिट क्या है ये। उसके बाद जो है यहाँ पर आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन है। नीचे बढ़ेंगे और देखिए यहाँ पर जो है ट्रांसफ़र डिटेल है। ट्रांसफ़र डिटेल जो है आपको बहुत ही अच्छा से सोच समझ के भरना है। देखिए ट्रांसफ़र टाइप, ट्रांसफ़र टाइप में आपको टाइप यहाँ पर आपको Inter railway और inter division दो ही टाइप मिलेंगे। जैसे मान लीजिए अगर आपको जोन चेंज करना है, आप एक जोन चेंज करके किसी और जोन में जा रहा है तो Inter railway करेंगे। अगर आपको उसी जोन के किसी अदर division में जाना है तो inter division करेंगे। देखिए हमने Inter railway ट्रांसफ़र कर का ऑप्शन चुना है। वहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर जोन सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। मैंने मान लीजिए ई सी आर, हमने ई सी आर सेलेक्ट कर लिया। देखिए ईस्ट सेंट्रल रेलवे हमने सेलेक्ट किया। उसके बाद यहाँ पर आप division सेलेक्ट किया, हमने दानापुर सेलेक्ट कर लिया। देख सकते हैं यहाँ पर division, यहाँ पर मैंने दानापुर सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे आपका स्टेशन, यहाँ पर स्टेशन जो है अपना स्टेशन का नाम डाल देना है। तो स्टेशन का नाम मान लीजिए हमने कुछ भी डाल दिया, जैसे मान लीजिए मैंने स्टेशन का नाम डाल दिया, कोई भी स्टेशन डाल सकते हैं, ऐसे मैं ये ट्रायल के लिए डाल रहा हूँ। उसके बाद जो है यहाँ पर देखेंगे आपका जो है आपका डिपार्टमेंट दिखा रहा है। यहाँ पर सब डिपार्टमेंट, तो सब डिपार्टमेंट चुनने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर डिजिग्नेशन आप देख रहे होंगे, ये डिजिग्नेशन जो है <clears throat> आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर अपना डिजिग्नेशन सेलेक्ट कर लेंगे। देखिए मैं जो है यहाँ पर ट्रैक मेंटेनर थ्री सेलेक्ट कर चुका हूँ, आप भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे आपको दिख रहा होगा यहाँ पर एम्प्लॉइज़ सेल्फ फ़ोटो, मतलब यहाँ पर अपना एक फ़ोटोग्राफ, यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड करना है। सिग्नेचर के बाद आप नीचे आएंगे, नीचे आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपको ट्रांसफ़र ग्राउंड दिखेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है, देख लीजिए। सबसे पहले ट्रांसफ़र ग्राउंड के बारे में बता देते हैं। तो देखिए, हमने आपको बताया था कि फिज़िकली हैंडीकेप्ड जो है रेलवे सर्वेंट, मतलब अगर आप खुद नौकरी करते हैं और आपका कोई मतलब प्रॉब्लम है, आप विकलांग हैं, तो आप उसके आधार पर अपना स्पेशल ग्राउंड में ट्रांसफ़र करा सकते हैं। अगर कोई रेलवे एम्प्लॉय हैं और उनका जो है बच्चा जो है मतलब अगर कोई विकलांग है तो उस आधार पर भी ट्रांसफ़र ले सकते हैं। स्पाउस ग्राउंड आप जानते होंगे, जैसे मान लीजिए अगर आपका पति या पत्नी मतलब कहीं जॉब करते हैं तो उसके आधार पर ट्रांसफ़र करा सकते हैं। विडो ग्राउंड भी आप लोग जानते होंगे, विधवाओं के लिए ये है। ये मान लीजिए आप अगर आपको कोई ग्राउंड नहीं है तो आप ऐसे ही छोड़ देंगे, क्योंकि जनरल ग्राउंड जिसमें सारे लोग आते हैं। देखिए यहाँ पर आपको एक मैसेज दिख रहा होगा, इसको पढ़ लीजिए। कह रहा है कि since your service is less than five year submission of transfer application in is only allow in special ground, please select please select relevant transfer ground. देख सकते हैं आप, यहाँ से आपको ये बोल रहा है कि आप जो है आपका सर्विस पाँच साल से कम है, इसीलिए आपको जनरल ग्राउंड में ट्रांसफ़र नहीं मिलेगा, आपको कोई स्पेशल ग्राउंड चुनना होगा, जैसे कोई विकलांग हो गया या स्पाउस कोटा हो गया, ये आपको चुनना पड़ेगा। तो हमारे पास इस प्रकार का कोई नहीं है। अब देखिए यहाँ पर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट क्या है, कुछ लोग पूछ रहे थे कि सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट, तो देखिए यहाँ पर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट का मतलब हो गया जैसे अगर आप स्पाउस कोटा से ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास कोई प्रूफ होना चाहिए कि मतलब आपका बीवी या आपका पति जो है मतलब नौकरी करते हैं, तो उसका डॉक्यूमेंट यहाँ पर डाल देना। उसके बाद यहाँ पर देखिए, उसके बाद नीचे में यहाँ पर देखेंगे तो आपका मतलब एड्रेस होगा जो आपने मतलब दिया हुआ है, ये एड्रेस होगा। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर एक चेक बॉक्स होगा, इसको भी आपको क्लिक कर लेना है। ये डिक्लेरेशन है कि हाँ हम आप डिक्लेयर कर रहे हैं। उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पर देखिए supervisor H R M S I D. Supervisor मतलब आपका एस एस सी, अगर आप किसी भी डिपार्टमेंट में हैं तो एस एस सी जो हो गया उसका जो है यहाँ पर H R M S I D आपको जो अगर आप पास अप्लाई किए हैं, पास भरने के बाद जो है उसमें भी H R M S I D आता है, नहीं तो अपने ऑफिस से जाके आप उससे पूछ सकते हैं H R M S I D क्या है। उसके बाद रिमार्क में भी आपको ये भरना है। जैसे मान लीजिए आपको ट्रांसफ़र जाना है तो किस आधार पर जाना है, जैसे मान लीजिए कि अगर आप जनरल ग्राउंड से ट्रांसफ़र अप्लाई कर रहे हैं, आपके पास कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आप लिखिए कि मतलब मेरे फादर या मदर का तबीयत ख़राब रहता है इसलिए बूढ़ा हो गए हैं और मैं घर के आसपास जाना चाहता हूँ, ये सब लिख सकते हैं। तो यहाँ पर रिमार्क देना अनिवार्य है। जैसे कोई मान लीजिए स्पाउस कोटा में है तो आप लिख सकते हैं कि मेरा जो है वाइफ जो है मतलब इस जगह जॉब करती है, इसीलिए हम दोनों को तकलीफ़ हो रहा है, हमें वहाँ ट्रांसफ़र किया। ये सब बातें आप रिमार्क में लिख सकते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पर सबमिट का बटन है, सबमिट बटन को दबा दीजिए। उसके बाद आपका एप्लीकेशन जो है फाइनली सबमिट हो जाएगा और ये एप्लीकेशन आपके अधिकारियों के पास जाएगा। उनका अप्रूवल होने के बाद ये division में जाता है। सबसे पहले आपके ए डी एन ऑफिस में जाता है, सेक्शन में ए डी एन ऑफिस में। उसके बाद जो है ए division में जाता है। division से अप्रूव होने के बाद एन ओ सी के लिए बाकी की प्रक्रियाएं की जाती हैं। दोस्तों आशा करते हैं वीडियो आपको समझ में आया होगा। तो कृपया आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बगल के बेल आइकन को भी दबा दें ताकि पल पल का नोटिफिकेशन मिलता रहे। बहुत जल्द ही हम अपने चैनल पर म्यूचुअल ट्रांसफ़र संबंधित और कैटेगरी चेंज जैसे डिपार्टमेंट कैसे चेंज करते हैं वो ऑनलाइन के माध्यम से, वो भी अपने वीडियो अपने चैनल पर आपको वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा। तो सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।